Student, last class में हम दो type कर चुके थे, reasoning के, जिसमें हमने पढ़ा था counting number of triangles, आज हम कर रहे है part number 3, देखे, हमने type 7 तक करिया था, अब हम type number 8 पे आ चुके है, देखे, इस तरह का आपके पास figure होगा, जब हम इसके partition करने शुरू करेंगे, तो दोनों तरफ से क्या होंगे, सीन, जैसे इ उसमें x की value को देदोगे 4, ठीक है, तो इस रेके question के लिए formula होता है, 2x square minus 5, क्या formula होता है, 2x square minus 5, तो यहाँ पे x की value कितनी है, 4, तो 2 गुना में 4 का square minus 5, 4 का square कितना होता है, 16, 16 को 2 से multiply किया 32, उसमें से 5 गटाएंगे, तो कितना आ गया, 27 triangles, next देखिए, हमारे पास partition कितन होता है, 1, 2, 3, इधर से भी 1, 2, 3, अब इसमें x की value कितनी हो गई, 3, तो इसमें value गुट कीजे, 2x square minus 5 होता है, 2 multiply, x की value 3, 3 का square कितना होता है, 9, 9 तूजा 18, 18 में से 5 गई, 13 triangles, okay, next type number 9 करते हैं, देखिए, type number 9, type number 9 में क्या होगा, इस तरेका आपका triangle होगा, और उसमें ऐसे partition बने होगे, line से, इधर से देखो partition 1, 2, इधर से भी partition 1, 2, तो अगर same partition होता है, तो partition की power 3 हो जाती है, मतलब जितना partition होता है, उसकी cube हो जाती है, तो 2 की cube का मतलब 2, 2, 4, 4, 2, 8 triangles हो जाएगी, इसमें देखिए partition कितनी है, 1, 2, 3, इधर से भी count करेंगे, तो 1, 2, 3, तो यहाप की क्योब कितनी होगी 64 triangles, next में 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 5 की क्योब कितनी होगी 1, 2, 5 triangles, next question देखिए type number 10, देखो इस type का मैंने आपको type first में करवाय था, 1, 2, 3, 4, तो हम क्या कर रहे थे इसका दुगना 8 triangles, इसी type 1 को थोड़ा सा और modify करते हुए हम आगे काम करेंगे, जब इस त तो देखो, एक box की कितनी triangle आ रहे है, 8, यहाँ पर box कितने है, 1, 2, और यह 3, तो 8, 3, जा कितनी triangle होगी, 24 triangles, अब हम इसमें हैं न, intersecting point काउंट करेंगे, 1, 2, 3, 4, तो इन 4 को और राड़ कर देगे, तो कितनी triangle होगी, 28 triangles, next देखिए, कितने box है, 1, और 1, 2, तो एक box की 8 triangle, तो दो box की कितनी होगी, 16, और यह 2, intersecting point है, इनको और राड़ कर देजे, तो 16 में 2 जोड़े, 18 triangles, next देखिए, 1, 2, 3, 4, 4 box है, 1 box की 8 triangle है, तो 4 box की कितनी होगी, 32 triangles, अब इसमें intersecting point देखिए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह 6 triangle और राड़ कर देजे, 32 में 6 जोड़े, 38 triangles, ठीक है, thank you very much